Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में स्पोर्ट्स के सभी current affairs हम कवर करेंगे, आने वाले सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि स्पोर्ट्स के current affairs हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो पहला है यहाँ पर शीतकालीन ओलंपिक जो कि बीजिंग में आयोजित हुआ 2022 का ओलंपिक, विंटर ओलंपिक्स। ये इसका कौन सा संस्करण था? तो 24वां संस्करण था। स्थान था बीजिंग शहर, चीन का। 4 से 20 फरवरी के बीच में हुआ। डेट इंपॉर्टेंट नहीं है, कहाँ पे हुआ ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये पहला शहर है बीजिंग जहाँ पे ग्रीष्मकालीन ओलंपिक भी हुआ है और शीतकालीन ओलंपिक भी हो चुका है। तो यहाँ पे प्रतिभागी देश कितने थे शीतकालीन ओलंपिक में? 91 देशों ने इसमें पार्टिसिपेट किया। देश लिखा मिल सकता है या फिर दल। कितने एथलीट इसमें शामिल थे? तो दो हज़ार आठ सौ सत्तानवे एथलीटों ने इसमें पार्टिसिपेट किया। इसका मैस्कॉट यानी शुभंकर क्या था? तो बिग ड्वेन ड्वेन, बिग ड्वेन ड्वेन इसका जो, अ, मैस्कॉट था, जो कि एक जाइंट पांडा है, एक बड़ा सा पांडा है, उसी को बिग ड्वेन ड्वेन नाम दिया गया है, वही इसका मैस्कॉट था। आदर्श वाक्य क्या था? Together for a shared future. तो एक दो पॉइंट इसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे शुभंकर, शुभंकर आदर्श वाक्य संस्करण कौन सा था और स्थान। नेक्स्ट है पहली बार शीतकालीन ओलंपिक में शामिल कौन-कौन से देश हुए? दो देश नए शामिल हुए, तो एक है हैती, दूसरा है सऊदी अरब। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। और पहला स्वर्ण पदक इसमें किससे मिला था विंटर ओलंपिक्स में? तो थेरेसी जोहॉग को मिला था, जो कि नॉर्वे के हैं। थेरेसी जोहॉग। पदक तालिका में नंबर 1 रहा था नॉर्वे ही, और दूसरे नंबर पे जर्मनी, तीसरे पे चीन। तीन जरूर याद होना चाहिए, नॉर्वे, जर्मनी, चीन। नेक्स्ट है भारत को इसमें कोई भी पदक नहीं मिला क्योंकि यहाँ पे एकमात्र केवल एक ही एथलीट ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, जिनका नाम था आरिफ मोहम्मद खान, और इन्होंने ही ध्वजवाहक का काम किया था। ध्वजवाहक थे ये, अ, भारत की तरफ से। कोई भी पदक इन्हें हालांकि नहीं मिल पाया। नेक्स्ट है अगला शीतकालीन ओलंपिक कहाँ पे होगा? तो मिलान और कोर्टिना शहर जो कि इटली में है, दो हज़ार छब्बीस, छब्बीस में अगला विंटर ओलंपिक शीतकालीन ओलंपिक होगा। नेक्स्ट है फीफा अंडर 20 पुरुष विश्व कप जो कि 2023 में होना है, ये इंडोनेशिया में होगा। यहाँ पे फीफा वाले जितने सब फुटबॉल के मैच होते हैं, अंडर 20 का पुरुष वाला इंडोनेशिया में, उसके बाद अंडर 17 के दो हैं, फीफा अंडर 17 विश्व कप जो कि 2023 में होना है, ये पेरू में होगा। फीफा अंडर 17 पुरुष विश्व कप पेरू में होगा। अंडर 20 जो पुरुष विश्व कप है वो इंडोनेशिया में। उसके बाद जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो फी-, फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 में भारत में, ये वाला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, महिला अंडर 17 विश्व कप। फिर है 22वां फीफा विश्व कप 2022 में कतर में। फीफा महिला विश्व कप 2023 में कहाँ पे होगा? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होगा। फीफा विश्व कप 2026 में कहाँ होगा? तो ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी एग्जाम में अगर पूछ लिया जाए तो कनाडा, अमेरिका और मैक्सिको में होगा। फिर है आईसीसी का जो क्रिकेट वाला है, यहाँ पे आईसीसी पुरुष विश्व कप 2023 कहाँ पे होगा? भारत में। आईसीसी महिला 2020 जो विश्व कप है 2023 का दक्षिण अफ्रीका में, महिला वाला दक्षिण अफ्रीका, पुरुषों वाला भारत में। आईसीसी पुरुष 2020 विश्व कप 2022 में कहाँ पे होगा? ऑस्ट्रेलिया में। उसके बाद है महिला हॉकी विश्व कप 2022 स्पेन और नीदरलैंड में होगा। महिला विश्व कप 2022 स्पेन और नीदरलैंड। पुरुष हॉकी विश्व कप 2022 भारत में।
फिर से क्रिकेट वाले देख लीजिए, जो पुरुष विश्व कप है 2023 वाला भारत में होगा, महिला 2020 दक्षिण अफ्रीका में होगा, पुरुष 2020 ऑस्ट्रेलिया में होगा। महिला हॉकी विश्व कप स्पेन और नीदरलैंड में होगा, पुरुष हॉकी विश्व विश्व कप भारत में होगा, पुरुषों वाला भारत में होगा। फिर है एटीपी कप जो टेनिस से संबंधित है 2022 का, ये थर्ड एडिशन था एटीपी कप का, तो ये सिडनी ऑस्ट्रेलिया में आयोजित हुआ। विजेता कौन था? कनाडा। उप विजेता स्पेन। कनाडा ने स्पेन को हराया एटीपी कप में। विजडन क्रिकेटर्स जो क्रिकेट के संबंध में क्रिकेट जो अवार्ड दिया जाता है उसमें वर्ष का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर कौन बना है विजडन के हिसाब से? तो जो रूट जो कि इंग्लैंड के हैं। तो वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर लीजल ली बनी है जो कि दक्षिण अफ्रीका की है। वर्ष का सर्वश्रेष्ठ T twenty player Mohammad Rizwan. Number one पे कौन है? जो रूट पुरुषों में। नंबर वन पे कौन है महिलाओं में? लिजल ली। नेक्स्ट है आईसीसी महिला विश्व कप 2022 का आयोजन न्यूजीलैंड में हुआ है और विजेता कौन है? ऑस्ट्रेलिया। हराया किसको है? इंग्लैंड को। ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को हराया है। आईसीसी महिला विश्व कप में आयोजन हुआ था न्यूजीलैंड में। लगातार सातवीं बार, रिकॉर्ड सातवीं बार ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे जीता है। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट कौन रही थी? एलिसा हीली जो कि ऑस्ट्रेलिया की है। नेक्स्ट है अंडर 19 जो क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ 2022 का, इसका आयोजन वेस्ट इंडीज में हुआ था। विजेता कौन रहा? भारत। रिकॉर्ड पांचवी पांचवीं बार अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप का विजेता रहा था भारत। और भारतीय टीम के कप्तान कौन थे? यश धुल। यहाँ पे भारत ने किसको हराया था? तो इंग्लैंड को हराया था। मैच हुआ था वेस्ट इंडीज में, भारत जीता, इंग्लैंड को हराया। नेक्स्ट है एशेज श्रृंखला जो इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांच मैचों की श्रृंखला होती है और इसमें विजेता कौन रहा था? तो ऑस्ट्रेलिया इसमें विजेता रहा था, तो वो विजेता कौन रहेगा? इंग्लैंड। नेक्स्ट है विश्व बधिर T twenty championship cricket championship पहली बार आयोजित होगी 2023 में। कहाँ आयोजित होगी विश्व में पहली बार? केरल में, केरल भारत में है। नेक्स्ट है आईपीएल 2022 का ये कौन सा एडिशन था? तो पंद्रहवां एडिशन था। कितनी टीमें इसमें शामिल हुई? तो इस बार 10 टीमें थीं। दो नई टीमें शामिल हुई थी, हर बार आठ टीम रहती थी, इस बार दस थी। दो नई टीमें, पहली ये गुजरात की टीम गुजरात टाइटंस, दूसरी लखनऊ की लखनऊ सुपर जायंट्स। प्रायोजक कंपनी कौन थी? टाटा। विजेता कंपनी, विजेता यहाँ पे टीम कौन सी बनी? आईपीएल विजेता तो गुजरात टाइटंस ही विजेता थी। गुजरात टाइटंस के कप्तान कौन थे? हार्दिक पांड्या। उप विजेता थी राजस्थान रॉयल्स। और इसमें जो सर्वाधिक रन बनाता है उसे ऑरेंज कैप दिया जाता है, तो ऑरेंज कैप किसे मिली थी? जोस बटलर को, जोस बटलर। फिर है सातवां टी ट्वेंटी विश्व कप पुरुषों का जो कि नवंबर 2021 में आयोजित हुआ। यूएई और ओमान में ये मैच हुआ था, संयुक्त अरब अमीरात और ओमान में। विजेता कौन रहा? ऑस्ट्रेलिया इसमें विजेता रहा, उप विजेता न्यूजीलैंड। विजेता कौन था टी ट्वेंटी विश्व कप का? ऑस्ट्रेलिया, उप विजेता न्यूजीलैंड। नेक्स्ट है विजय हजारे ट्रॉफी जो कि दिसंबर 2021 में आयोजित हुई, इसके विजेता कौन था? कौन सा जो राज्य था? हिमाचल प्रदेश। पहली बार हिमाचल प्रदेश को विजय हजारे ट्रॉफी मिली थी। उप उप विजेता कौन था? तमिलनाडु। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी नवंबर 2021 में इसका आयोजन हुआ। आयोजन कहाँ पे हुआ था? अरुण जेटली मैदान नई दिल्ली में इसका आयोजन हुआ था। विजेता कौन रहा था? तमिलनाडु। सैयद सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का विजेता तमिलनाडु, रिकॉर्ड तीसरी बार ये विजेता रहा था तमिलनाडु। उप विजेता था कर्नाटक। नेक्स्ट है बारहवां हॉकी इंडिया सीनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2022 इसका आयोजन कहाँ पे हुआ? भोपाल, मध्य प्रदेश में। विजेता कौन रहा था हॉकी इंडिया सीनियर्स का? तो हरियाणा विजेता रहा था, उप विजेता रहा था तमिलनाडु, तीसरा स्थान था कर्नाटक का। यही दोनों याद रखने हैं। विजेता हरियाणा, किसको हराया था हरियाणा ने हॉकी सीनियर हॉकी चैंपियनशिप में तमिलनाडु को। नेक्स्ट है महिला एशिया कप 2022, इसका आयोजन मस्कट जो कि ओमान की राजधानी है वहाँ आयोजित हुआ। महिला एशिया कप मस्कट में आयोजित हुआ। प्रतिभागी इसमें कितने देश थे? तो आठ देशों ने इसमें प्रतिभाग किया। विजेता था जापान, उप विजेता कौन था? दक्षिण कोरिया। जापान ने दक्षिण कोरिया को हराया। भारत का स्थान था तीसरा। नेक्स्ट है राष्ट्रीय महिला आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022, इसका आयोजन हुआ था हिमाचल प्रदेश में काजा में। विजेता कौन रहा? लद्दाख। फुटबॉल से संबंधित कुछ और यहाँ पे गेम्स है, जैसे सैफ ये अंडर 18 जो महिला फुटबॉल कप होता है उसे सैफ बोला जाता है। आयोजन हुआ जमशेदपुर में, झारखंड में। विजेता कौन रहा? भारत। पहला ही खिताब था ये सैफ का भारत का। और उप विजेता कौन रहा था? बांग्लादेश। सैफ कप का विजेता कौन रहा? भारत। उप विजेता बांग्लादेश। सैफ के बाद एक और कप है फुटबॉल से संबंधित, एएफसी महिला एशिया कप 2022, इसका आयोजन भारत में हुआ था। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एएफसी महिला एशिया कप का आयोजन भारत में हुआ है। विजेता कौन रहा था? चीन। और उप विजेता चीन ने किसको हराया? दक्षिण कोरिया को। नेक्स्ट है सैफ कप के बाद एक और कप है जिसका नाम है एएफसी महिला एशिया कप 2022, इसका आयोजन हुआ भारत में। विजेता कौन रहा था? चीन। और चीन ने किसको हराया था? दक्षिण कोरिया को। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका एएफसी कप का महिला एशिया कप का आयोजन भारत में हुआ, विजेता चीन। फिर है फीफा वर्ल्ड कप 2021, इसका आयोजन यूएई में हुआ, अबू धाबी में। और विजेता कौन रहा? चेल्सी टीम रही जो कि इंग्लैंड की टीम है। उप विजेता कौन रहा? पालमेराज जो मेराज जो कि ब्राज़ील की टीम है। नेक्स्ट है अफ्रीका कप ऑफ नेशंस 2022, ये 2021 वाला था लेकिन 2022 में आप आयोजित हुआ। Africa cup of nations football का गेम है, आयोजन हुआ था इसका कैमरून में। विजेता रहा था सेनेगल, उप विजेता मतलब सेनेगल ने किसको हराया था? कैमरून ने, कैमरून मिस्र को। एक बार फिर से देख लीजिए, अफ्रीका कप ऑफ नेशन आयोजन हुआ कैमरून में, विजेता था सेनेगल, उप विजेता था मिस्र। नेक्स्ट है बैलोन डी'ओर एक पुरस्कार दिया जाता है, इसके विजेता कौन रहे थे? फुटबॉल से संबंधित है तो लियोनेल मेसी इसके विजेता थे। कहाँ से संबंधित है? अर्जेंटीना से। डूरंड कप हुआ, डूरंड कप 2021, इसका विजेता कौन रहा था? तो गोवा इसका विजेता रहा था। नेक्स्ट है बैडमिंटन के कुछ गेम्स हैं, तो यहाँ पे यूरोपियन बैडमिंटन चैंपियनशिप हुई जिसका आयोजन स्पेन में हुआ और इसके विजेता कौन थे? इसके विजेता बैडमिंटन के, यूरोपियन बैडमिंटन के विक्टर एक्सेल्सन पुरुषों में और महिलाओं में कैरोलिना मारिन। विक्टर एक्सेल्सन काफ़ी पॉपुलर रहते हैं तो इनका देश पूछा जा सकता है, डेनमार्क के हैं। कैरोलिना मारिन कहाँ की है? स्पेन की। फिर है ओर्लियंस मास्टर्स 2022 कहाँ इसका आयोजन हुआ? फ्रांस में। विजेता कौन रहा? टोमा जूनियर जो कि फ्रांस के हैं, बस इतना इसमें इंपॉर्टेंट है। फिर है बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप 2022, इसका आयोजन कहाँ पे हुआ? आयोजन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो फिलीपींस में इसका आयोजन हुआ। विजेता कौन था? तो ली जी जिया, ली जी जिया। फिर है योनेक्स स्विस ओपन 2022 इसका आयोजन बेसल स्विट्जरलैंड में हुआ। योनेक्स स्विस का स्विस लिखा ही यहाँ पे, तो स्विट्जरलैंड में इसका आयोजन हुआ। विजेता कौन था? तो विजेता थे जोनाथन क्रिस्टी जो कि इंडोनेशिया के हैं। उप विजेता एच एस प्रणय जो कि भारत के हैं। एच एस प्रणय उप विजेता थे योनेक्स स्विस ओपन में। नेक्स्ट है पोलिश ओपन का आयोजन पोलैंड में हुआ। विजेता पुरुषों में कौन थे? तो किरण जॉर्ज जो कि भारत के हैं और महिलाओं में विजेता अनुपमा उपाध्याय जो कि भारत की हैं। पोलिश ओपन में दोनों पुरुषों में भी विजेता किरण जॉर्ज जो कि भारतीय हैं, महिलाओं में भी विजेता अनुपमा उपाध्याय जो कि भारत में है। नेक्स्ट है Syed Modi India Modi India international Syed Modi India international badminton tournament का आयोजन कहाँ पे हुआ? तो बाबू बनारसी दास इंडोर स्टेडियम जो कि लखनऊ में है, यहाँ पे आयोजित हुआ। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। इसके विजेता कौन रही थी? पीवी सिंधु। बैडमिंटन से संबंधित है, विजेता पीवी सिंधु। थॉमस कप और उबेर कप दिया जाता है, ये दोनों कहाँ पे आयोजित हुआ? डेनमार्क में। तो थॉमस कप जो है इसमें स्वर्ण पदक किसको मिला है, मतलब नंबर वन कौन रहा है? इंडोनेशिया। और रजत पदक किसे मिला है? चीन को मिला है। उबेर कप दोनों बैडमिंटन से संबंधित कप है, थॉमस और उबेर। स्वर्ण कप किसे मिला है? चीन को उबेर कप में। और रजत पदक किसे मिला है? जापान को। उबेर कप में चीन जीता है और चीन नंबर वन है, और थॉमस कप में चीन नंबर दो पे आ जाता है। पहला नंबर किसका आ जाता है? इंडोनेशिया का। नेक्स्ट है सुदीरमन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2021, इसका आयोजन कहाँ पे हुआ? फिनलैंड में। पहला नंबर किसका है? चीन का। दूसरा नंबर किसका है? जापान का। सुदीरमन कप में कौन जीता? चीन। आयोजन हुआ फिनलैंड में। फिर शतरंज से संबंधित है कुछ, ला रोडा इंटरनेशनल ओपन, ये स्पेन में हुआ, इसके विजेता भारत के हैं डी गुकेश। फिर रेक्जाविक ओपन जो कि आइसलैंड की राजधानी है रेक्जाविक, वहाँ का जो शतरंज संबंधित एक टूर्नामेंट होता है, इसके विजेता कौन रहे? आर प्रज्ञानंदा जो कि भारत के हैं। टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट 2022, इसका आयोजन नीदरलैंड में हुआ, विजेता कौन है? Magnus Carlsen. नेक्स्ट है फार्मूला वन वर्ल्ड चैंपियनशिप 2022, 2021 में इसका आयोजन हुआ दिसंबर में, और इसका आयोजन कहाँ पे हुआ? यूएई अबू धाबी में। विजेता कौन थे? मैक्स वेस्टापा, वर्स्टापन, और इनका देश भी पूछा जा सकता है तो नीदरलैंड से संबंधित है। पहली बार इन्होंने फार्मूला वन की रेस जीती है, पूरा, पूरी चैंपियनशिप जीती है। उप विजेता कौन रहा था? लुइस हैमिल्टन, जो अक्सर जीतते थे। लुइस हैमिल्टन कहाँ के हैं? ब्रिटेन के। नेक्स्ट है आईएसएसएफ शूटिंग विश्व कप 2022, इसका आयोजन कहाँ पे हुआ? काहिरा मिस्र में। काहिरा मिस्र की राजधानी है। इसमें नंबर वन सबसे ज़्यादा पदक किसे मिले थे? भारत को। चार स्वर्ण मिला, दो रजत, एक कांस्य। शूटिंग में भारत हमेशा आगे रहता है। दूसरे नंबर पे नॉर्वे आया, तीसरे पे फ्रांस। आयोजन देख लीजिए, मिस्र में हुआ था, काहिरा में। नेक्स्ट है कॉमनवेल्थ भारत भारोत्तोलन चैंपियनशिप, इसका आयोजन कहाँ पे हुआ? ताशकंद उज्बेकिस्तान में। ताशकंद जो उज्बेकिस्तान की राजधानी है। नेक्स्ट है भारतीय कुश्ती को 2032 तक के ओलंपिक के लिए किसने गोद ले लिया है? तो उत्तर प्रदेश ने इसे गोद ले लिया है।
दस वर्षों तक भारतीय हॉकी टीम का प्रायोजक कौन रहेगा? तो उड़ीसा रहेगा। कुश्ती को किसने लिया? यूपी ने। और हॉकी टीम को किसने लिया है दस सालों के लिए? तो ये उड़ीसा ने लिया है। अब ग्रैंड स्लैम देख लेते हैं जो लॉन टेनिस पे दिया जाता है, हर बार इसे एक क्वेश्चन रहता है ये। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन जो सबसे लेटेस्ट वाला है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें पुरुष एकल में किसको खिताब मिला? राफेल नडाल को, जो कि स्पेन के स्पेन के व्यक्ति हैं, और ये इनका इक्कीसवां ग्रैंड स्लैम था, तो इन्होंने रिकॉर्ड बनाया है इक्कीस ग्रैंड स्लैम का, सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम। और इन्होंने किसको हराया था? डेनियल मेदवेदेव को, जो कि रूस के हैं, ये उपविजेता रहे थे। नेक्स्ट है यहाँ पे महिलाओं में कौन जीता ऑस्ट्रेलियन ओपन? तो एशले बार्टी ने जीता था, जो कि ऑस्ट्रेलिया की है। और इसमें हराया किसको था एशले बार्टी ने? डेनियल कॉलिंस को, जो कि अमेरिका की हैं। तो आपको पता होगा जब से जब सबसे पहले ईयर की शुरुआत होती है तो पहला जो ओपन होता है वो ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, उसके बाद होता है जो फ्रेंच ओपन, उसके बाद विम्बलडन, उसके बाद फिर होता है यूएस ओपन। तो पीछे से चलते हैं तो सबसे पहला लेटेस्ट वाला है यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन ओपन, जो कि 2022 में पहला वाला था। फिर यहाँ पे यूएस ओपन हुआ था 2021 में। इसका पुरुष एकल के विजेता कौन थे? डेनियल मेदवेदेव, जो कि रूस के हैं, और उप विजेता नोवाक जोकोविच, जो कि सर्बिया के। महिला एकल में यहाँ पे यूएस ओपन में एम्मा रदुकान, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एम्मा रदुकान जो कि यूए की है, और लेला फर्नांडिस जो कि उप विजेता रही थी कनाडा की हैं। अम्मा जी जीती थी लैला से, और अम्मा वैसे भी जीत जाती हैं। नेक्स्ट है, ये पूरा जितना पीडीएफ है सब आपको UPPCS TEST SERIES जो पेड test series चल रही है और लेखपाल की test series के साथ भेज दिया जाएगा। Test series ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके ज्वाइन कर सकते हैं या फिर जो नंबर दिया है इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सारे पीडीएफ वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। विम्बलडन 2021 ये पुरुष एकल किस, का किसने जीता? नोवाक जोकोविच ने, जो कि सर्बिया के थे। और उसके बाद हराया किसको था? माटेओ बेरेटिनी को, जो कि इटली के हैं। महिला एकल एशले बार्टी ने जीता था विम्बलडन का, ये ऑस्ट्रेलियन ओपन भी जीत चुकी थी, अभी हमने देखा था, ये ऑस्ट्रेलिया की हैं। और इन्होंने हराया किसको था? कैरोलिना प्लिस, प्लिस्कोवा को, जो कि चेक गणराज्य की है। फ्रेंच ओपन किसने जीता था? नोवाक जोकोविच ने। हराया किससे था? स्टेफानोस सिटी, सिटसिपास को, जो कि ग्रीस के हैं। महिला एकल किसने जी-, जीता था? बारबोरा क्रेजिस्कोवा को। सभी नहीं पूछे जाते, ऑस्ट्रेलियन ओपन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो हमने सबसे पहले देखा। ये चेक गणराज्य के हैं। अनास्तासिया पावल्या, पावल्यूचेंकोवा, इनको हराया था, जो कि रूस की है। तो ये सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much watching Breaktime Classes.